शालोम। आज की सुबह के लिए प्रभु का धन्यवाद करते हैं कि परमेश्वर भला है और उसकी करुणा सदा की है। सदा की करुणा करने वाले परमेश्वर ने फिर हमें मौका दिया है उसकी स्तुति, महिमा और आराधना करने का। प्रियो, आज सुबह जिस वचन पर हम लोग मनन करने जा रहे हैं, हमारा टाइटल है असली या नकली। जी हाँ, हमारा शीर्षक है आज का असली या नकली। दरअसल ये बातें बहुत कॉमन है, बहुत सामान्य है, लेकिन इसका संबंध हम सभी विश्वासियों के साथ जुड़ा हुआ है। सभी विश्वासियों के लिए ये बहुत ज्यादा मायने रखने वाली चीज है। मैं चाहता हूं कि इस परमेश्वर के इस पवित्र वचन को आप ध्यानपूर्वक समझे, सुने और उसके द्वारा अपने जीवन में आशीष पाए। हालांकि बहुत बार हम ऐसे विषय को इग्नोर करते, अनदेखा करते हैं, पर आज जानेंगे ये विषय क्यों इतना जरूरी है हमारे जीवन के लिए, विश्वासियों के लिए। हम संदेश के आखिरी में मैं जवानों के बारे में कुछ बातें करूंगा, उनके लिए भी जरूरी है, हम सबके लिए जरूरी है। आइए जाने और सीखे, परमेश्वर की मदद मांगे इस विषय को समझने के लिए। जी हाँ, जैसे मैंने कहा, हमारे विषय का आज का शीर्षक है असली या नकली। ये प्रश्न है, असली या नकली। दरअसल मैं जो बात कर रहा हूं किसी वस्तु की नहीं। बाजार में हम कुछ चीजें खरीदने जाते हैं, मैं किसी खरीदने वाली चीजों की बात नहीं कर रहा हूं। मैं आज बात कर रहा हूं मनुष्य के जीवन की। मनुष्य के जीवन की बात कर रहा हूं। मनुष्य का जीवन असली है या नकली है। हम जो जी रहे हैं, हम जो चल रहे हैं, वो हमारा असली जीवन है या नकली जीवन है। इस बारे में प्रभु के वचन से हम बात करेंगे। दरअसल मनुष्य का जीवन दो प्रकार का होता है। जी हाँ, मनुष्य का जीवन दो प्रकार का होता है। एक तो असली होता है, एक तो नकली होता है। दो में से एक होता है, दोनों नहीं होता है। असली होता है या नकली होता है। सो इसका फैसला धीरे-धीरे जब हम प्रभु के वचन को पढ़ेंगे, जानेंगे, तब हमें ये बातें समझ में आएगा। जी हाँ, असली की कीमत ज्यादा है, एकदम सही बात है, जरूरी बात है कि असली जीवन की कीमत बहुत ज्यादा है, लेकिन उससे बहुत पॉपुलैरिटी नहीं मिलती, प्रसिद्धि नहीं मिलती है असली जीवन को। हालांकि उसकी कीमत बहुत ज्यादा है और असली की बराबरी कोई नहीं कर सकता है। लेकिन नकली जो होता है, नकली की कीमत बहुत कम है, नकली की कीमत बहुत कम है और उसमें चमक ज्यादा है। नकली जीवन में चमक ज्यादा है और वो जल्दी ही नाश भी हो जाता है। ऐसा होता है नकली जीवन। बहुत बार हम लोगों को बाहरी रूप से परखने का प्रयास करते हैं कि वो बोलता कैसा है, बोलती कैसी है, चलता कैसा है, काम कैसे है। उन कामों के अनुसार हम उसको जांचने का, जज करने का हम लोग प्रयत्न करते हैं, प्रयास करते हैं। और अक्सर मैं आपको बता दूं, अक्सर हम कुल मिला के नकली जीवन पर ज्यादा प्रभावित होते हैं, ज्यादा आकर्षित होते हैं कि वो व्यक्ति दिखने में कैसा है, बोलने में कैसा है, काम करने में कैसा है, ये सारी बातें पे हम ज्यादा प्रभावित हो जाते हैं, क्योंकि नकली की चमक बहुत ज्यादा होती है, कीमत बहुत सस्ती है पर चमक बहुत ज्यादा होती है और नकली बात ज्यादा देर तक ठहर नहीं सकती है। मैं आज जो बातें आपको परमेश्वर के वचन से बताने जा रहा हूं, ये ठीक कुछ ऐसी है जैसी बात परमेश्वर ने अपने दास शमूएल से किया था। उससे कहा था कि मनुष्य को तू बाहर से मत देख। जब वो यिशै के घर जाता है उसके बच्चों का अभिषेक करने के लिए, तो बड़े से शुरुआत करता है और उसे ऐसा लगता है कि बड़ा वाला शायद योग्य होगा, वो राजा बन पाएगा। लेकिन परमेश्वर बोलता तुम उसके बाहरी रूप को मत देख। एक दो तीन चार सब चले गए, लेकिन लास्ट छोटा वाला बच्चा बचता है। उसके चेहरे पे लाली छलकती थी और बहुत ही साधारण सा एक सामान्य बहुत सुंदर सा बच्चा था। और प्रभु ने कहा यही है, वही है। का मतलब होता है कि अभी तक तो तूने देखा, तुझे लगा राजा बनने के लिए एक बलशाली व्यक्ति, एक सुंदर व्यक्ति, एक ऊंचा पूरा व्यक्ति, एक प्रभावशाली व्यक्ति जो बोलने में अच्छा है, देखने में अच्छा है, ये सब का शायद चुनाव करना होगा। लेकिन परमेश्वर ने शमूएल की सोच को बदल दिया जब उसके सामने दाऊद को खड़ा कर दिया। जी हाँ, हमें नकली जीवन पर प्रभावित नहीं होना है, हमें असली जीवन पर प्रभावित होना है मेरे प्यारों। चमक भले ही ज्यादा दिखेगी लेकिन उसकी जो लाइफ है वो ज्यादा नहीं होती है। इसलिए मुझे ऐसा ऐसा लगा कि इस विषय को हमें ज्यादा समझना और जानना बहुत जरूरी है। पौलुस अपने जीवन से कुछ बातें करता है, दरअसल वो बातें हम सबके लिए है, कलीसिया के लिए है और परमेश्वर के वचन में लिखी गई है। मैं सब निकालेंगे रोमियो सातवां अध्याय और वचन तेईस, Roman chapter seven and verse twenty three. Twenty three ऐसा कहता है, परंतु मुझे अपने अंगों में दूसरे प्रकार की व्यवस्था दिखाई पड़ती है जो मेरी बुद्धि की व्यवस्था से लड़ती है और मुझे पाप की व्यवस्था के बंधन में डालती है जो मेरे अंगों में है। जी हां, पौलुस यहां पर अपने बारे में बात कर रहा है। अक्सर हम देखते हैं बाइबल में कि वो कलीसिया के बारे में बात करता है, कलीसिया को बनाने की, सुधारने की बात करता है। लेकिन अगर आप सातवें अध्याय को ध्यानपूर्वक समझे रोमियो का, मुझे ऐसा लगता है ये रोमियो जो है ये पांचवां सुसमाचार है बाइबल का। पौलुस रचित सुसमाचार कह सकते हैं रोमियो को, क्योंकि ये बहुत अद्भुत है रोमियो को समझना। इसलिए मेरे प्यारो, ये सातवां अध्याय जो है ये पौलुस अधिकतर अपने बारे में ज्यादातर बात कर रहा है और वो बात करता है कि मेरे अंदर दो प्रकार की व्यवस्था है, दो प्रकार की चीजें मेरे अंदर पाई जाती है। जिस बात से मैं खुश नहीं होता वो बात मेरे अंदर ज्यादा पाई जाती है, और जो मैं करना चाहता हूं मैं कर नहीं सकता, और जो मैं नहीं करना चाहता हूं मैं वही कर बैठता हूं। और वो खुलकर बातें करता है। मुझे पौलुस का जो शैली है, उसकी लेखन शैली, उसका प्रचार शैली, सेवा का, सेवा का काम बहुत मजेदार लगते हैं, बहुत अद्भुत लगते हैं और बहुत ज्यादा रियल लगते हैं। वो ऐसा साधारण व्यक्ति है जो अपने आप को खुली किताब के समान निकाल के रख देता है। इतना बड़ा व्यक्ति एक बात कर रहा है। मैं आपको आपके सामने फिर से कहना चाहता हूं, वचन को पढ़ना चाहता हूं। लिखा है कि मुझे अपने अंगों में, जी हां, मुझे अपने अंगों में दूसरे ही प्रकार की व्यवस्था दिखाई पड़ती है। एक दूसरे प्रकार की व्यवस्था दिखाई पड़ती है जो मेरी बुद्धि की व्यवस्था से लगातार लड़ती रहती है। मैं जो सोचता हूं, मैं जो मानता हूं, उससे लगातार लड़ती रहती है और मुझे पाप की व्यवस्था के बंधन में डालती है, मुझे पाप में डालती है। पौलुस कहता है जो मेरे अंगों में है। वो मान रहा है मेरे अंगों में पाप है, वो मानता है मेरे शरीर में पाप है, मेरे अंगों में पाप है और मुझे पाप करने की तरफ ढकेलती है। और मेरे अंदर दो प्रकार की, एक ऐसी व्यवस्था जो परमेश्वर के वचनों से या प्रभु की बातों से बड़ा प्रसन्न, बड़ा आनंदित है, और दूसरी व्यवस्था जो मुझे मेरे अंदर पाप डालती है, मेरे अंदर पाप करवाती है। दरअसल पौलुस एक रियलिटी बता रहा है, मान रहा है कि मेरे अंदर पाप है, मेरे अंदर कमियां हैं, मेरे अंदर एक अलग ही प्रकार की व्यवस्था है। वो मान रहा है। कई बार प्यारो हम तो मानते तक नहीं हैं, हम कर बैठते हैं ऐसे हजारों काम और मानते तक नहीं है। चाहे कितना भी कुछ कर लो, हम मानने को तैयार नहीं है कि मैं गलत हूं, मेरे अंदर पाप है। हम मानते भी नहीं। पौलुस ने माना, वो मानता है दो प्रकार की व्यवस्था के बारे में, अपनी रियलिटी बताता है कि मेरे अंदर ऐसे प्रकार की व्यवस्था दिखाई पड़ रही है जिससे मैं खुश नहीं हूं। मेरे अंदर एक असली है, एक नकली है। जो मैं प्रचार करता हूं, बात करता हूं, वो असली है। जो मैं व्यक्तिगत रूप से करता हूं, चोरी छुपके करता हूं या मेरे जीवन से हो जाता है, वो नकली है। मुझे उसको सुधारना है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो उसने मान लिया तो सब हो गया। बाइबल में आगे पढ़ेंगे क्या बता, बताता है वो, इस बारे में बात करेंगे। कभी-कभी कोई व्यक्ति मान लेता, हाँ मुझ में गलती है, मुझ में गलती है, मुझ में गलती है। एक चोर एवरी संडे church आता है और church में संडे को प्रार्थना करता है, प्रभु मुझे माफ कर, मैं चोर हूं। नेक्स्ट संडे आएगा, प्रभु मुझे माफ कर, मैं चोर हूं। अगले संडे फिर आएगा, कहेगा प्रभु मुझे माफ कर, मैं चोर हूं। एवरी संडे, एवरी संडे आ आकर वो यही बात कबूल करता है कि मैं चोर हूं, चोर हूं, चोर हूं। और देखने वाले लोग ये कहेंगे, वाह ये कितना ईमानदार है कि ये मान लेता है कि मैं चोर हूं।
सच में वो ईमानदार है? मुझे तो नहीं लगता वो ईमानदार है, क्योंकि यदि वो ईमानदार होता तो जिस संडे उसने कबूल किया उसके अगले ही संडे वो सब बातें करना बंद कर देता था। लेकिन वो हर संडे मान मानकर ये जाहिर करना चाहता कि मैं कितना नम्र हूं, मुझे कल से वही काम करना है जो मैं अब तक करते आया हूं, मैं बस सही बनने का एक ड्रामा करता हूं। जी हां, सही होने का ड्रामा करता हूं। जी हां, पौलुस सिर्फ मानने वाली बात नहीं करता, बाद में बदलने की भी बात करता है। वो अपने जीवन में नकली जीवन को भी देख रहा है और जिसके कारण वो उदास है। अगर आप आगे भी बात पढ़े तो पता चलता है, वो कहता है मैं कैसा अभागा मनुष्य हूं, ऐसी बात करता है वो। जब ऐसी व्यवस्था अपने अंदर देखता है दो प्रकार के, तो कहता है मैं कैसा अभागा मनुष्य हूं और मुझे इस मृत्यु की देह से कौन छुड़ाएगा। ऐसी बात करता है अगले वचन में वो। आपको जानना और समझने की जरूरत है। बाइबल बात करती है, बाइबल बात करती है दो प्रकार के जीवन जीने के लिए बाइबल मना कर रही है। अगर आप बाइबल पढ़े तो आपको समझ में आएगा कि परमेश्वर का वचन दो प्रकार का जीवन, असली और नकली, एक बनावटी जीवन अलग, एक जो सामने दिखता वो जीवन अलग। कहावत है ना, एक हाथी के दांत खाने के अलग और दिखाने के अलग होते हैं। कभी-कभी इस कहावत को अपने ऊपर हम ले लेते, मैं एक विश्वासी हूं, मैं एक मसीही हूं और मैं दिखाने का मेरा जीवन अलग रहेगा और असली जीवन मेरा कुछ और रहेगा। मैंने बहुत लोगों को ये बातें करते हुए सुना कि लोग अच्छी-अच्छी बातें करते हैं, लेकिन जब बात पैसों की आती है तो अपने सही चरित्र पर जो उनका होता है उस पे वो आके ठहर जाते हैं। मैंने कितने लोगों से ऐसी बातें करते सुना और कई बार सच भी है, कई बार ये बातें सच भी है। लेकिन आप बाइबल से मैं आप कुछ बात बताना चाह रहा हूं। बाइबल मना कर दी है कि दो प्रकार का जीवन आप नहीं जी सकते हैं। बाइबल इस बात के लिए मना करती है। व्यवस्था विवरण उसका 22वां अध्याय वचन 9 10 11, Deuteronomy chapter 22 and verse 9 10 and 11, जहां लिखा है अपनी दाख की बारी में दो प्रकार के बीज ना बोना। वचन कहता है अपनी दाख की बारी में दो प्रकार के बीज ना बोना, ऐसा ना हो कि उसकी सारी उपज अर्थात तेरा बोया हुआ बीज और दाख की बारी की उपज दोनों अपवित्र ठहरे। दो प्रकार का बीज नहीं बोना। आगे लिखा है बैल और गधा दोनों संग जोतकर हल नहीं चलाना। आगे लिखा है 11 वचन, ऊन और सनी की मिलावट से बना हुआ वस्त्र न पहनना। तीन उदाहरण बताए परमेश्वर ने यहां पे कि अपने दाख की बारी में दो प्रकार के बीज नहीं बोना, क्योंकि क्या होगा जब तेरी उपज निकलेगी तो सारी उपज अपवित्र ठहरेगी। वजह, तूने दो प्रकार का जीवन जिया, तूने दो प्रकार के बीज बोए। एक उदाहरण दिया, गधा और बैल एक साथ नहीं जोतना।
ये गधा और बैल बता रहा है दो विभिन्न स्वभाव, दो विभिन्न व्यक्तित्व, दो विभिन्न जीवन बताए जा रहे हैं, जिसको एक साथ जोड़कर काम नहीं चलाया जा सकता है। फिर वस्त्रों की बात की गई है कि ऊन का वस्त्र और सनी का वस्त्र एक साथ मिला के उसका कपड़ा नहीं पहनना, मतलब दो तरह का जीवन, दो तरह की बातें करने के लिए बाइबल हमें मना कर रही है। बाइबल नहीं चाहती है। फिर भी हमने अभी पढ़ा, पौलुस कहता है कि मैं जो सेवक है, है ना, 27 में से तकरीबन 13 पत्रियां, लगभग आधा सुसमाचार, मतलब आधा नया नियम उसने लिखा है। वो कहता है कि मेरे अंदर एक और ही प्रकार की व्यवस्था दिखाई पड़ रही है, पाप की व्यवस्था दिखाई पड़ रही है, और मान रहा है कि मेरे अंगों में, मेरे भीतर पाप है। मानने से बात नहीं चलती। जब आप पौलुस को आगे पढ़ेंगे तो अपने जीवन को डिसिप्लिन में लाता है। पौलुस अपने जीवन को डिसिप्लिन में लाता है। पौलुस प्रयास करता है असली जीवन जीने के लिए, नकली जीवन को वो मारना चाहता है। अगर आप पढ़ेंगे तो कुरिन्थियों की पुस्तक में अगर हम चले, कुरिन्थियों को पहला कुरिन्थियों और उसका अध्याय 9 और वचन 27, first Corinthians chapter 9 and verse 27 कहता है, परंतु मैं अपनी देह को मारता कुटता और वश में लाता हूं, ऐसा ना हो कि औरों को प्रचार करके मैं आप ही किसी रीति से निकम्मा ठहरूं। वो कह रहा है मैं अपने आप को मारता कुटता वश में लाता हूं। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि मैं अपने आप को अनुशासन में लाता हूं, डिसिप्लिन में लाता हूं अपने आप को। कहीं ऐसा ना हो कि दूसरों को जो मैं प्रचार कर रहा हूं मैं वही गलतियां कर बैठूं, मुझसे कोई गलतियां ना हो। रोमियो में कहता है कि मेरे भीतर एक अलग व्यवस्था दिखाई पड़ती है जो पाप है। और कुरिन्थियों में कहता है कि अब इस वजह से उस जो बात मेरे अंदर बुरी दिखती है मैं उसको डिसिप्लिन में लाने की कोशिश कर रहा हूं, मैं अनुशासन में लाने की कोशिश कर रहा हूं, मैं उससे सुधारने का प्रयास कर रहा हूं। यह नहीं कि पौलुस उस नकली जीवन के साथ जी रहा है, पौलुस उस जीवन को छांट कर काट कर एक असली जीवन की तरफ प्रभावित कर रहा है। मैं आज ये बात, बातें समझाने का मेरा मकसद यह है मेरे प्यारों कि यह सच है, आप मानो या ना मानो। अगले कुछ उदाहरण मैं आपको बताऊंगा। दो प्रकार की व्यवस्था, दो प्रकार का जीवन, असली और नकली, ये दोनों हम विश्वासियों के अंदर, हर व्यक्ति के अंदर पाए जाते हैं। इसका मतलब यह नहीं होता कि हम पापी हो गए, या इसका मतलब यह नहीं होता कि हम इसमें से बच नहीं पाएंगे। बाइबल में अनुग्रह देती है कि तुम बदल सकते हो। आगे हम बातें करेंगे, तुम बदल सकते हो। इसलिए आज हमें थोड़ा जांचना है। मैंने क्वेश्चन मार्क बताया, असली या नकली, कौन सा जीवन हम जी रहे हैं, क्योंकि ऐसा वाला ही जीवन आपको धोखा देता है। ऐसा वाला ही जीवन आपको आशीषों से वंचित कर देता है और ऐसा वाला जीवन ही जो नकली होता है उसकी वजह से आप अकेले नहीं होते हैं, आपके साथ जितने लोग जुड़े होते हैं, जितनी बातें जुड़ी रहती है, उन सबको नुकसान पहुंचता है। कुछ उदाहरणों के साथ प्रयास करेंगे समझने का, आइए उनको समझे हम लोग। ये नकली जीवन का जो आक्रमण होता है वो धर्मियों पर ज्यादा होता है। आप कहेंगे क्या कह रहे हैं आप? जी हां, ये सच कह रहा हूं मैं। नकली जीवन का जो आक्रमण है वो धर्मियों पर ज्यादा होता है। वो इसलिए मैं कह रहा हूं कि जब हम प्रभु में नहीं होते हैं तो नकली जीवन नहीं होते हैं, और वो सब छोड़ के जब हम प्रभु के पास आते हैं तो नकली जीवन पीछा करता है कि भाई ये मेरी गिरफ्त से छूटना नहीं चाहिए, ये मेरी गिरफ्त से छूटना नहीं चाहिए। और वो दरवाजे पर बैठा रहता है। अगर आप उत्पत्ति में पढ़े तो लिखा है तेरा पाप दरवाजे पर छिपा रहता है ताकि तुझ पर अपनी प्रभुता करे। वो मौके की तलाश में होता ताकि तुझ पर अपनी प्रभुता करे, क्योंकि वहां से हम छूट के आए हैं और वो हमारा पीछा कर रहा है। इसलिए मैंने कहा जो विश्वासी नहीं है शायद उस पर इन सब बातों का ज्यादा असर नहीं होता है। असली नकली वो लोग नहीं मानते हैं और नकली में ही वो बहुत खुश होते हैं वो लोग, और उसके लिए भी वो ईश्वर का धन्यवाद करते हैं। वो बात अलग है, उनके बारे में मैं कुछ बात नहीं कर रहा हूं। मैं बात कर रहा हूं धर्मियों की। धर्मियों के जीवन पर ज्यादा आक्रमण होते हैं नकली जीवन के। आप कहेंगे कैसे? तो आइए मैं कुछ उदाहरणों के साथ बताना चाहूंगा। ये उदाहरण आपको समझना पड़ेगा ताकि ये उदाहरण अपने आप को रिलेट करे। क्या ये उदाहरण मेरे साथ रिलेट करते हैं? क्या मेरे अंदर कुछ ऐसी नकली बातें पाई जाती है? आइए हम समझने का प्रयास करेंगे। मैं कुछ उदाहरण रखूंगा। सबसे पहला उदाहरण मैं दाऊद का रखूंगा, क्योंकि दाऊद तो बहुत ही बड़ा आदमी है, परमेश्वर का सेवक है और प्रभु का बहुत ही खास और पसंदीदा है। जी हां, दाऊद बतशेबा वाली बात कर रहा हूं मैं, बतशेबा वाली बात कर रहा हूं मैं। दाऊद एक तरफ बहुत ही अच्छा आराधक है, धर्मी है, एक अच्छा विश्वासी है, परमेश्वर को प्रसन्न करता है, परमेश्वर की मानता है, लेकिन उस दिन ऐसा क्या हुआ कि उसने बतशेबा को छत पे से नहाते हुए देख लिया और तुरंत चालाकी वाली योजना उसके दिमाग में चलना शुरू हो गई। वो धर्मी है, वो विश्वासी है, प्रभु का भय मानता है, लेकिन उसके दिमाग में एक चालाकी निर्माण हो गई। चलो इस स्त्री के, बतशेबा के पति को लड़ाई में भेजा जाता है और लड़ाई में उसको मरवा दिया जाता है। यदि वो उसका पति मर गया तो वो उसको, बतशेबा को मैं अपनी पत्नी बना सकता हूं। और ये पाप उसने किया, ये पाप उसने किया। ये बहुत सारे असली जीवन में छिपा हुआ एक नकली जीवन था। समझ रहे हैं आप? एक छिपा हुआ नकली जीवन था जिसकी वजह से बहुत लंबे देर समय तक दाऊद को इसमें दुखी रहना पड़ा और तकलीफें उठाना पड़ा इस पाप की वजह से।
मैं आपको कहना चाह रहा हूं, ये नकली जीवन का आक्रमण धर्मियों पर ज्यादा हो जाता है। भले आप बहुत अच्छे आराधक होगे, बहुत अच्छे प्रचारक होगे, बहुत अच्छे विश्वासी होगे, आपको ज्यादा सतर्क होना चाहिए। क्योंकि ये जो उदाहरण बताए जा रहे हैं, ये इसलिए नहीं कि आप भी ऐसा करो, ये इसलिए कि जहां वो वहां उनकी गलतियां हुई वहां मैं गलतियां ना करूं। बाइबल में सिर्फ प्रभु यीशु के अलावा, है ना, बाइबल सिर्फ प्रभु यीशु है जो शुद्ध है, जो पवित्र है, जिसके अंदर कोई कमी नहीं है। बाकी जितने भी लोग पाए जाते हैं, क्योंकि हम उनको अपने प्रभु नहीं मानते हैं, हम उनके आदर्श पे चल सकते हैं, उनका सम्मान कर सकते हैं, लेकिन वे कोई उनमें से कोई परिपक्व नहीं था सिवाय यीशु के। हालेलुया। सो दाऊद फंस गया। दाऊद के अंदर नकली जीवन जो था, छोटा सा फंसा हुआ, उस छोटे से नकली जीवन ने दाऊद को फंसा दिया। अगर मूसा की बात करें, मूसा पहले 40 साल तक राजमहल में पलता गया, आशीष पाता गया, बढ़िया खाना, बढ़िया पीना, और, अ, मसीह के वचनों की भी शिक्षा उसको लगभग लगभग मिल रही थी, लेकिन अभी वो तैयार नहीं था। कुछ बात को लेकर, अपने लोगों को लेकर गुस्सा आया और एक मिस्री आदमी को मर्डर किया, खून किया और रेत में उसकी लाश को छिपा दिया। पता है, ये बात परमेश्वर को पसंद नहीं थी, ऐसा करना प्रभु को पसंद नहीं था। इस कारण परमेश्वर ने उसको बोला कि इसको अभी ट्रेनिंग देना पड़ेगा मूसा को। और मूसा की ट्रेनिंग अगले 40 साल चली जंगल में, ससुर के भेड़ बकरियों के साथ। अगले 40 साल ट्रेनिंग चली, उसे योग्य तैयार किया गया। क्योंकि मूसा भले ही अच्छी वातावरण में पला बढ़ा, सीखा, लेकिन उसके अंदर एक छोटे से नकली जीवन ने प्रवेश किया, जिससे ये छिपाने वाली बात किया। मूसा को छिपाना पड़ा, मतलब कुछ तो गलत है तभी तो छिपाना पड़ा। कुछ गलत किया है आपने तभी छुपाना पड़ा। जब आप छिपाते हो, याद रखना आप कुछ गलत कर रहे हो। जब आपको छिपाना पड़ता है दूसरों से, ये नकली जीवन, छोटा सा नकली जीवन, उसकी वजह से पौलुस ने कहा था मेरे अंदर दो प्रकार की व्यवस्था दिखाई पड़ती है, यही वाली है ये जिसको छिपाना पड़ा। नए नियम की बात करें, नए नियम में हनन्या और सफीरा ये बहुत ही अच्छे विश्वासी थे, नए नियम के विश्वासी, आरंभिक कलीसिया के विश्वासी थे ये लोग, और बहुत ही अच्छे से विश्वास में बढ़ रहे थे। लेकिन विश्वास में बढ़ते बढ़ते क्या हुआ, इन्होंने धन के विषय में, परमेश्वर के धन के विषय में उन्होंने गोलमाल किया, उन्होंने अपना दिमाग लगाया और ऐसा करके दोनों ने मृत्यु को पाया। क्योंकि बहुत बहुत ही अच्छे विश्वासी थे, विश्वास में बढ़ रहे थे। जो कदम, जो स्टेप उन, उन्होंने उठाया है वो विश्वासियों का, अच्छे विश्वासियों का लक्षण है। उन्होंने वो स्टेप उठाया, लेकिन एक छोटा सा नकली जीवन भरा हुआ था, एक नकली जीवन फंसा हुआ था, जिसके कारण दोनों पति पत्नी को अपनी जान गंवा देनी पड़ी। नकली जीवन की बात कर रहा हूं मैं। मैंने क्या कहा, धर्मियों पर ज्यादा नकली जीवन का आक्रमण होता। अभी तो जितनों के नाम गिनवा रहा हूं मैं, वो सारे धर्मी हैं। यहूदा इस्करियोती, बारह शिष्यों में से एक चुना हुआ है ना, लेकिन उसके बावजूद भी वो चोरी करता था। वो धन में उसका लालच था, थैली में से पैसा निकाल लेता था, चोरी करता था, धन का लालच उसके अंदर फंसा हुआ था। वो उसने प्रभु यीशु मसीह के चमत्कारों को, उपकारों को, बड़े-बड़े उपदेशों को जाना, लेकिन उसके अंदर एक नकली स्वभाव छिपा हुआ था जिसके कारण वो चोरी करता था। अंत में उसे आत्महत्या करना पड़ा। नया नियम लो या पुराना नियम, आपको ऐसे बहुत लंबी, मेरे पास बहुत लंबी लिस्ट है, कम समय में मैं आपको बता, कुछ बातें बताना चाहूंगा कि नकली जीवन कैसा उनके अंदर था। याकूब की मैं बात करूं तो याकूब ने अपने भाई और अपने पिता से चालाकी किया। जानते हैं आप, याकूब ने अपने भाई से और अपने पिता से चालाकी किया। वो तो वाचा का पुत्र था, उसके बारे में वाचा है, उसके बारे में प्रतिज्ञा है, वो उसकी मां विश्वासी, उसके पापा विश्वासी, सारी बातें अच्छी चीजें जानते हैं, प्रभु को जानते हैं, लेकिन फिर भी एक चालाकी, एक चालाकी याकूब के अंदर राज कर रही है, जिसने पिता को धोखा दिया और भाई को धोखा दिया, भाग गया, भगोड़ा बन के रहा, कितने दिन तक छुप के रहा। मैं आपको बताना चाहता हूं, ये गुण जो याकूब में था, आप जानते हैं, ऐसा ही गुण याकूब के बच्चों में भी आया। याकूब के बारह बच्चे, आप जानते हैं, यही गुण, धोखा देने वाला, चालाकी वाला गुण याकूब के बच्चों में भी आया। मैं इसलिए बता रहा हूं, ये नकली जीवन पीछा नहीं छोड़ता है। ये कहीं ना कहीं से, कहीं ना कहीं से आपके भीतर प्रवेश करने की बात करता है, प्रवेश करने की चर्चा करता है। प्यारो, याकूब का बड़ा बेटा रूबेन क्या किया? याकूब की जो रखेल थी बिल्हा, जी हां, बाइबल सिखाती कि रूबेन ने देखा कि कोई मुझे देख नहीं रहा है और चोरी चुपके से बिल्हा के कमरे में जाता है और अपने पिता की रखेली के संग, लगभग वो पत्नी थी उसकी वाली, और उसके संग उसने कुकर्म किया। और पता है, जब याकूब बूढ़ा हुआ और आशीष दिया, बारह बच्चों को आशीष दिया, तो कहा रूबेन के बारे में कि रूबेन मेरा बल है, मेरा पौरुष का पहला बल है, पहला पुत्र है, लेकिन उसने अपने पिता के खटिया को, पिता के बेड को उसने अशुद्ध किया है, इस कारण अपने भाइयों में कभी भी किसी भी लोगों में श्रेष्ठ नहीं बन पाएगा। आशीष नहीं मिल पाई उसे, जैसे आशीष मिलना चाहिए था नहीं मिल पाई, क्योंकि उसके अंदर एक चालाकी थी। वाचा के पुत्र है ये बारह पुत्र, याकूब के पुत्र। ये बहुत ही स्पेशल है, बहुत खास थे, ये गोत्र बने आगे चल के, ये परमेश्वर के बहुत खास थे। समझ रहे हैं आप? एक नकली जीवन रूबेन के अंदर भी था। याकूब के और दो बेटे थे जिसका नाम था लेवी और शिमोन। लेवी शिमोन ने क्या किया, जब इनकी बहन दीना, जब इनकी बहन दीना को शकेम में रहते थे ये लोग उस समय, और शकेम में रहने वाले लोगों ने एक व्यक्ति ने उसकी बहन के साथ कुकर्म किया, तो ये बात इनको बहुत बुरी लगी और उन्होंने चालाकी रची, षड्यंत्र रचा। कई बार सोचते हैं क्या विश्वासी भी कोई षड्यंत्र रच सकते हैं? मैं आपको उदाहरण बता रहा हूं। षड्यंत्र रचा कि क्यों ना हम उसको फंसाए। बहुत दिन तक शांत रहा और शकेम के लोगों को बोल दिया कि अगर हम तुम्हारे साथ संबंध रखना चाहते हैं, अपनी बेटियां तुमको देंगे, तुम्हारे बेटे से हम शादी करेंगे, लेकिन सवाल यह है तुम्हें हमारे समान खतना करना पड़ेगा। भाई खतना करोगे तो हम तुम्हारा हमारा तुम्हारा मिलन होगा। सबने उसकी बात मान ली और शकेम के सभी पुरुषों ने खतना किया। तीसरे दिन जब वो अपने पीड़ाओं में बैठे थे, कोई दौड़ने की हालत में नहीं, तलवार उठाने की हालत में नहीं, दोनों भाई जाते हैं, लेवी और शिमोन, दोनों ने जाके उन पुरुषों को मार डाला, उस नगर का सत्यानाश कर डाला। ये बात याकूब को बुरी लगी, कहा ये तुमने मुझे कहां फंसा दिया, तुमने कैसा बुरा काम किया, ये काम हमारा नहीं था। चालाकी आ रही है। रूबेन ने चालाकी किया, लेवी और शिमोन ने चालाकी किया। क्या आप जानते हैं याकूब के सभी बच्चों ने चालाकी किया और चालाकी के साथ अपने एक भाई जिससे नफरत करते, जिसका नाम यूसुफ था, उसको गड्ढे में डाल दिया। चालाकी वाली प्लानिंग है उनके अंदर में कि भाई इसको तो जानवर ने, शेर ने खा लिया, उसके कपड़े पे बकरी का खून लगा दिया, पापा को कह दिया पिताजी देखो तुम्हारे चहेते बेटे को शेर ने खा लिया। हालांकि इतनी चालाक थे लोग, चालाकी के साथ उसको गड्ढे में डाला, वहां से निकाल के बेच दिया, पैसा खा लिया। समझ रहे आप कुछ? चालाकी, चालाकी ने पीछा नहीं छोड़ा मेरे प्यारो। शकेम के लोगों के साथ जो इन्होंने किया और अपने भाई यूसुफ के साथ चालाकी किया। बहुत लंबी लिस्ट है। या, या दाऊद के बच्चों की बात करूं मैं, उस बेटे की बात करूं जिसने अपनी बहन के संग कुकर्म किया, उस बेटे की बात करूं जिसने हत्या किया, किसकी बात करूं? बहुत लंबी लिस्ट है। आकान की बात करूं जिसने परमेश्वर का धन छुपा के रख लिया, क्या एली के बच्चों की बात करूं? वैसे बहुत सारी लंबी लिस्ट है बाइबल में जो ये बताती है कि इनके अंदर एक नकली स्वभाव फंसा था और एक रियलिटी बता रहा हमारे जैसे लोगों के लिए जो हम बहुत घमंड करते हैं कि मैं बहुत धर्मी हूं, मैं बहुत अच्छा हूं, मैं कुछ गलतियां नहीं करता हूं, मेरे से कोई गलती नहीं हो सकती। सुन लीजिएगा, जब दाऊद से मैंने शुरुआत किया तो मेरे प्यारों जी इनके अंदर ये नकली जीवन फंसा था, तो आप और मैं भी इस नकली जीवन से बच नहीं पाएंगे। इस नकली जीवन से हम बच नहीं पाएंगे। हमें समझना पड़ेगा कैसे इस नकली जीवन पर हम विजय प्राप्त करें। इसलिए सवाल अपने आप से करना है, असली या नकली? कौन सा जीवन मैं जी रहा हूं, कौन से जीवन को ज्यादा प्राधान्य दे रहा हूं, असली या नकली? हम चर्चेस की बात करते हैं मेरे प्यारों, church में कई सारे लोग होते हैं, कई सारे church डिनोमिनेशन एक दूसरे को गिराने के लिए अलग अलग प्रयास करते रहते हैं। कैसे गिराए उनको? भाई आप तो प्रभु के लोग हो, विश्वासी हो, ऐसा क्यों कर रहे हैं? सेवक लोगों के, मैं कई सेवकों को देखा, वे दूसरे व्यक्ति को गिराने के लिए प्लानिंग करते रहते हैं, कुछ ऐसी योजनाएं रचते हैं कि जिसके थ्रू हम उस व्यक्ति को, उस सेवक को गिरा दे।
नीचा दिखाए और अपने आप को ऊंचा दिखाए। विश्वासियों की बात करें, कलीसिया के दूसरे मेंबर्स की बात करें, तो church के अंदर पॉलिटिक्स करते हैं। कैसे पॉलिटिक्स करके चीजों को घुमा फिरा के बदला दिया जाए, चेंज किया जाए। यदि ऐसे लोगों को प्रचार करने खड़ा कर दिया जाए, प्रार्थना करने खड़ा दिया, करा, करा दिया जाए, तो आपको खुद को शर्म आए कि मैं भी ऐसा प्रचार नहीं कर सकता, मैं भी ऐसी प्रार्थना नहीं कर सकता। वो तो आपसे बेहतर प्रार्थना कर सकते हैं, आपसे बेहतर प्रचार कर सकते हैं, लेकिन एक बहुत अच्छी चालाकी भी कर सकते हैं। समझ रहे? ये गुण उनके अंदर भी पाया जाता है मेरे प्यारों। एक दूसरे को गिराने के लिए वे तत्पर रहते हैं, तैयार होते हैं। कहां से आती है ये चालाकियां? कहां से आती है ये गुमराह करने वाली बातें, ये चतुराई वाली बातें? इसका उपयोग करना है हमें, लेकिन कहा? अपने प्रभु की महिमा के लिए। मूसा के माता-पिता ने मूसा को छिपा के रखा। छिपाना गलत नहीं था, छिपाना परमेश्वर की महिमा का कारण था। क्या आप प्रभु की महिमा के लिए छिपा रहे हैं? राहाब वेश्या ने उन, उन भेदियों को छिपा के रखा अपने घर में और झूठ बोला सिपाहियों को कि मैंने यहां उनको देखा ही नहीं। अपने परिवार को बचाने के लिए, खुद को बचाने के लिए। समझ रहे आप? कई बार छिपाना प्रभु की महिमा होती है, पर हर बार नहीं। हर बार ये नकली जीवन आपको फंसा देगा, आपके साथ बुरा करेगा। इसलिए अपने आप को जांचे कि मैं कौन सा जीवन जी रहा हूं, असली या नकली। मैं आपको बताना चाहता हूं, इस नकली जीवन को ज्यादा देर, देर जिंदा मत रखो। नकली जीवन को मारकर परमेश्वर की नजर में श्रेष्ठ बने मेरे प्यारो। आज मारो इस नकली जीवन को और परमेश्वर की नजर में श्रेष्ठ बने। मैंने कहा दाऊद, अ, अ, पौलुस जरूर कहता है कि मेरे अंदर दो प्रकार की व्यवस्था है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि वो व्यवस्था में बहुत खुश है, वो चल रहा है। वो अपने आप को अनुशासन में लाता है, तैयार कर रहा है, रोज मरने की बात करता है, मारने की बात करता है, मैं क्रूस पे मर गया ऐसी बात करता है। वो हमें सिखा रहा कि हमें कैसा जीवन जीना चाहिए। निकलेंगे मेरे साथ पहला पतरस तीसरा अध्याय और वचन चार, First Peter chapter three and verse four ऐसा कहता है, सुनिए, वरन तुम्हारा छिपा हुआ और गुप्त मनुष्यत्व नम्रता और मन की दीनता और अविनाशी सजावट से सुसज्जित रहे, क्योंकि परमेश्वर की दृष्टि में इसका मूल्य बड़ा है। हालेलुया। लिखा है वचन में, तुम्हारा छिपा हुआ गुप्त मनुष्यत्व, उसी की तो बात करें जिसको नकली जीवन का मैंने नाम दिया है। गुप्त मनुष्यत्व किसी के सामने लाते नहीं हम लोग। पता है हमारी कमियां हम किसी के सामने लाते नहीं है, उसको अंदर अंदर छिपा के रखते हैं और टाइम टाइम पर उसका इस्तेमाल करते हैं। समझ रहे आप? वो अंदर है, किसी को दिखता नहीं है। और इसलिए बाइबल बात कर रही है यहां पे, तुम्हारा छिपा हुआ गुप्त मनुष्यत्व कैसा होना चाहिए? नकली नहीं होना चाहिए। नया नियम बात कर, नकली नहीं होना चाहिए। क्या होना चाहिए? नम्रता और मन की दीनता। कैसा होना चाहिए? नम्रता, मन की दीनता और अविनाशी, जो कभी नाश ना होगी, ऐसी सजावट से सुसज्जित रहे।
ऐसा तुम्हारा भीतरी मन होना चाहिए, भीतरी मनुष्यत्व होना चाहिए। क्योंकि लिखा है वचन में, क्योंकि परमेश्वर की दृष्टि में इसका मूल्य बड़ा है। हालेलुया। नकली जीवन का मूल्य बड़ा नहीं है, लेकिन जो नकली जीवन को मार कूट के सही व्यक्ति तैयार कर लेता है, सही व्यक्ति, सही, अ, अ, जीवन बनाता है, उस जीवन का मूल्य ज्यादा बड़ा है। हालेलुया। अब आप में से बहुत सारे लोग ये सवाल रखेंगे। क्या सवाल रखेंगे? कि हम क्या करें, हम क्या करें भाई, हमसे नहीं बन पड़ता, हम तो कितना प्रयास करते हैं कि ऐसा जीवन ना जिए, ऐसी गलतियां ना करे, तब भी पता नहीं मैं बहुत कोशिश करता हूं ना करूं, तब भी मैं ये कर बैठता हूं। मैंने क्या करना चाहिए, मैं क्या करूं, मेरे इस बीमारी का कोई इलाज नहीं है, मैं कुछ नहीं कर सकता। नहीं नहीं, रुको रुको रुको, इसीलिए तो प्रभु यीशु मसीह आया, मनुष्य का पुत्र बनकर आया। हालेलुया। बहुत लोग कहते हैं बस वो लोग चंगाइयों के पीछे पड़े हुए हैं, दूसरा कुछ भी काम नहीं करते। हालांकि चंगाई एक बहुत महत्वपूर्ण भाग है बाइबल का, लेकिन क्या सिर्फ चंगाई है? बहुत सारी चीजें हैं। और लोग सिर्फ यीशु के नाम से चंगाई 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 करते हैं। मैंने किसी को पूछा, अरे भाई यीशु के नाम से आप चंगाई करते हो, अच्छी बात है, लेकिन चंगाई के अलावा भी बहुत कुछ करो जो बाइबल बताती है यीशु के नाम से करने के लिए। तो बोले नहीं नहीं, हमें बस चंगाई करना है। अरे मैंने सवाल किया, अगर चंगाई देने के लिए ही, चंगाई ही प्रभु का काम होता तो यीशु को आना क्यों होता? क्योंकि चंगाई प्रभु यीशु मसीह के आने से पहले भी होती थी। पुराना नियम पढ़ के देखो, बहुत ही बड़े-बड़े मिरेकल है, बहुत बड़ी-बड़ी चंगाई है। चंगाई प्रभु यीशु मसीह के आने से पहले भी होती थी और आने के बाद भी आप चंगाई चंगाई चिल्ला रहे हो, तो क्या फर्क है? यीशु मसीह आया किस लिए? आपको समझना पड़ेगा शांतिपूर्वक क्यों आया। जैसे आपने कहा सवाल किया, मैं बहुत कोशिश करता हूं, हो नहीं पाता मेरे से, इसीलिए तो यीशु मसीह आया। सिर्फ चंगा करने के लिए नहीं, चंगाई तो देता ही है वो, लेकिन वह आपको बदलने के लिए आया, आपको शक्ति देने के लिए आया, मनुष्य का पुत्र बनकर आया, ताकि, ताकि हमें सिखाए कि बेटा ऐसा जीना पड़ता है इंसान बनके, मनुष्य बनके ऐसा जीना पड़ता है, और नकली जीवन को अपने ऊपर कभी भी हावी नहीं होने देता है। आपसे पूछूं एक बात, अगर आपको डर लग रहा है, अगर आपको यह लग रहा है कि मैं कुछ नहीं कर सकता हूं, बाइबल के पास एक प्रावधान है, एक ऐसा प्रावधान है। मेरे साथ निकाल लेंगे, पहला यूहन्ना निकाल लेंगे, पहला यूहन्ना दूसरा अध्याय और वचन एक। पहला यूहन्ना दूसरा अध्याय का वचन एक ऐसा कहता है, हे मेरे बालकों, मैंने ये बातें तुम्हें इसलिए लिखता हूं कि तुम पाप ना करो, और यदि कोई पाप करे तो पिता के पास हमारा एक सहायक है, अर्थात धार्मिक यीशु मसीह।
हालेलुया। वचन कह रहा है तुम में कोई पाप ना करे। अगर यदि कोई पाप करता है तो याद रखो पिता के पास एक मददगार है, एक सहायक है। किसका? हमारा। हम विश्वासियों का एक मददगार है। आप, आपको आपसे नहीं बन पा रहा ना, नकली जीवन को आप निकालने का प्रयास करते नहीं निकल पा रहा ना। पिता के पास सहायक है और उसका नाम है यीशु नासरी, धार्मिक यीशु मसीह। वो आपको मदद करेगा इन बातों पर जय प्राप्त करने के लिए, आपके भीतर का नकली जीवन समाप्त करने के लिए और असली जीवन को ऊंचा उठाने के लिए, क्योंकि इसका मूल्य प्रभु की नजर में बड़ा है। एक और वचन बाइबल ऐसा बताती है जो हमें बहुत हिम्मत देता है, इब्रानियों चौथा अध्याय और वचन पंद्रह, Hebrew chapter four and verse fifteen, जहां लिखा है क्योंकि हमारा ऐसा महायाजक नहीं जो हमारी निर्बलताओं में हमारे साथ दुखी ना हो सके, वरन वह सब बातों में हमारी नाई परखा तो गया तो भी निष्पाप निकला। हालेलुया। हमारे समान सब बातों में परखा गया, मनुष्य बनकर आया, मनुष्य के समान बनकर सब बातों में परखा गया। उसके पास से भी सारी ये बातें गुजरी, वो भी मनुष्य था। कई प्रकार के आकर्षण, कई प्रकार की इच्छाएं, कई प्रकार की लालच, कई प्रकार की चीजें उसे सामने से गुजरी, उसको परीक्षा में डालने के लिए सक्षम थी तमाम बातें। लेकिन बाइबल बताती है कि परखा तो गया हमारे समान, जैसे आप परखे जा रहे हो मेरे प्यारो, आपके साथ ये हो रहा है, नकली जीवन आप पे ज्यादा प्रभाव डाल रहा है। परखा तो गया लेकिन लिखा है निष्पाप निकला। मतलब आप भी निकल सकते हो, मैं भी निकल सकता हूं। कहा क्या करना पड़ेगा? उसी व्यक्ति की जिसने इस पर जयवंत प्रा-, जय प्राप्त किया, वो निष्पाप निकला, वो यीशु मसीह है, उसकी मदद ले, उसकी सहायता ले और नकली जीवन को मारने के लिए यीशु की मदद ले। जब आप सतर्क हो जाओगे, जब आप ये समझोगे कि मुझे बस ऐसा ही चलना है प्रभु के पीछे, इस तरह से जीना है, मैं आपको बताना चाहता हूं आपके अंदर की नकलीपन खत्म होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि यीशु आएगा आपकी मदद के लिए, आपकी सहायता के लिए। क्योंकि प्रभु ने मना किया दो प्रकार के बीज नहीं बोना, बैल और गधे एक साथ जोत बांध कर नहीं जोतना। समझ रहे आप? दो, आप बैल है तो गधे का साथ मत लेना, ऐसा करने से मुश्किल में आप आओगे। दो प्रकार के बीज बोने की कोशिश मत करो, फसल अपवित्र निकलेगी। दरअसल यह वचन बहुत सारी बातें सिखाता है, यह वचन में बहुत सारा संदेश भरा हुआ है। प्रभु के पास आओ। जब आप प्रभु के पास आओ, आप जानते हैं शाऊल को, शाऊल को स्टेप बाय स्टेप शमूएल ने भेजा, यहां जाना, ये करना, वो करना, फिर पर्वत पर से नबी उतरते दिखेंगे, तू उनके साथ मिल जाना और तू भी उनके संग भविष्यवाणी करना, पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा और तू भविष्यवाणी करेगा। साफ शब्दों में एक लाइन लिखा है, और तू परिवर्तित होकर एक और ही मनुष्य हो जाएगा। हालेलुया। साफ लिखा है, तू परिवर्तित हो जाएगा और और ही मनुष्य बन जाएगा। समझ रहे प्यारो आप, जब आप प्रभु की संगति में आओगे, यीशु की मदद लोगे, पवित्र आत्मा की सहायता लोगे, आप परिवर्तित हो जाओगे और परिवर्तित होकर और ही मनुष्य, मतलब एक सचमुच असली मनुष्य आप बन जाओगे, ना कि नकली। हालेलुया। देखो, मैं आखिर अंतिम बात बता के खत्म करना चाहता हूं। ये उदाहरण जवानों के लिए, मैंने कहा था जवानों के लिए कुछ बात बताऊंगा। ये जवानों के लिए है और परिवारों के लिए है मेरे प्यारों। नकली जीवन के कारण, इस प्रकार के जो हमने आज उदाहरण देखे, नकली जीवन के कारण परिवार नहीं बन पा रहे हैं, कई परिवार नहीं बन पा रहे मेरे प्यारों। परमेश्वर जो नींव डालना चाहता है ऐसे परिवार नहीं बन पा रहे। जिसमें का एक उदाहरण है शादी। पता है मसीहत में शादी एक बहुत बड़ी चुनौती है। आज एक बहुत बड़ा टेंशन भी हो गया कई परिवारों के लिए कि शादी बोलने से बहुत बड़ी समस्या है और शादियां नहीं हो पा रही है। पता है शादियां नहीं होने के पीछे कुछ कुछ रीजन ऐसे भी है। हमने कुछ जगह इस बातों का सर्वे किया और उसके बाद इस नतीजे पर पहुंचे, जो बातें आप सब सन्मुख में ला रहा हूं, बता रहा हूं। सोशल मीडिया उसका मेन जिम्मेदार है कई शादियां न होने का, वो होता है सोशल मीडिया। और सोशल मीडिया की वजह से बहुत सारे लोगों के रिश्ते टूट जा रहे हैं और शादियां टूट जा रही है और उनकी जो भी नकली बातें होती है वो सब सामने आती है सोशल मीडिया के द्वारा। होता यो है कि माता-पिता को तो पता ही नहीं लग, नहीं लगता कि भाई ये रिश्ता कैंसिल क्यों हुआ, पता ही नहीं चलता ये रिश्ता कैंसिल क्यों हुआ, कैसे हुआ। हमने सारी बातें किया, सारी प्रोसेस जो थी हमने वो किया, फिर रिश्ता कैंसिल क्यों हुआ। होता क्या है, कई बार माता-पिता को पता नहीं चलता है। एक लड़का एक लड़की की बातें चलती है, दोनों की संगति या दोनों को दोनों के परिवार मिलते हैं, शादी करना चाहते हैं, फिर चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, एक चुगली करते हैं। उनके पास एक चुगली करने वाला व्यक्ति है, चुगल, जी हाँ, गूगल चुगल करता है, गूगल है वो। वहां जाके उस व्यक्ति का सर्च कर दे, नाम डाल के उसकी सारी प्रोफाइल जहां जहां पर होगा, वो जिस जिस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे होगा वो सब खुलकर आ जाता है। और फिर ध्यानपूर्वक चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो उसके बारे में स्टडी करना शुरू कर देते हैं, ये कहां कहां जाता है, क्या खाता पीता है, इसके दोस्त कैसे है, उसकी पोस्ट कैसी है, वो कैसे कमेंट्स लिखता है, कैसे वीडियो को लाइक करता है, कैसे फोटोज निकालता है, कैसे क्या करता है, क्या लिखता है, क्या बोलता है, वो सब देख लेते हैं और उससे वो जज करना शुरू कर देते हैं ये सही नहीं है। कई लोगों को रिश्तेदारों ने नहीं बताया, कई लोगों को सोशल मीडिया ने बताया कि लड़का तो पीने वाला है, शादियां टूट गई। कई लोगों को जान पहचान वालों ने नहीं बताया, लेकिन बताया कि लड़की का संबंध कहीं और, देखो सबूत के साथ फोटो दिखाते हैं लोग। क्या हो रहा है? सोशल मीडिया सबकी पोल खोल के रख रहा है, पता है क्यों? और हमें लगता है कि शादी कैसे टूटी। प्यारो, वो जो आप कर रहे हो उसके ऊपर जो भी आप कर रहे हो वो आपका स्वभाव दर्शा रहा है, वो आपकी इच्छाएं दर्शा रहा है, आपका व्यक्तित्व दर्शा रहा है सामने वाले व्यक्ति को। मैं ये नहीं कह रहा कि इन्हीं बातों से किसी को जज करना चाहिए, जज नहीं करना चाहिए, लेकिन बहुत हद तक ये बात समझ में आती है कि जिस बात का आप विरोध करते हो उस बात को आप सपोर्ट नहीं कर सकते हो। समझ लेना कि अगर आप ऐसा कुछ कर रहे हो तो जरूर आपकी कुछ ना कुछ, भले हंड्रेड परसेंट नहीं होगी, लेकिन फिफ्टी परसेंट आपकी उन बातों के लिए सहमति होगी। बीच में एक फिल्म आई थी, बहुत साल हो गए, बॉलीवुड फिल्म आई थी, और बॉलीवुड फिल्म के विषय में बहुत चर्चा हो रही है सब जगह। अरे इतना गंदा विषय है, गंदी फिल्म है, गंदी बातें हैं उसके अंदर में, पता नहीं समाज में कैसे चल रही है, क्या हो रहा है, ये हो रहा है, और सब लोग सब जगह चर्चा कर रहे हैं उसके बारे में, ऐसा है वैसा है, ये कैसे विषय पर फिल्में आ रही है। और पता है मजे की बात यह है, वो फिल्म ने सौ करोड़ रुपए से भी ज्यादा पैसा कमा लिया। हाँ हाँ, सौ करोड़ रुपए से भी ज्यादा पैसा कमा लिया। एक किसने किसने पैसा लिया? ये जो बोलते हैं ना लोग, उन्होंने दिया, उन्होंने जाके देखा। एक तरफ हम बातें करते हैं कि अच्छा नहीं है, दूसरी तरफ वही करते हैं। समझ रहे हैं आप? तो इससे हमें सीखने को मिलता है, सोशल मीडिया पे आप जो आप जो कर रहे हो ना, उससे आपकी कहीं ना कहीं आपकी एक असलियत या एक आपका चरित्र सामने वाले को समझ में आता है, और इस कारण आपके कई बार रिश्ते टूट जाते हैं और आपके जीवन में आप आगे नहीं बढ़ सकते। कई दफा मैंने देखा कि जब आप जॉब के लिए अप्लाई करते हो और बॉस के सामने आपने एप्लीकेशन दे दिया, रिज्यूम दे दिया, इंटरव्यू हो गया, इंटरव्यू के बाद बॉस सोशल मीडिया पर आपको ढूंढता है कि आप कैसे हो। उससे कोई गलत लगा तो आपको कहता है कि भाई आपको, आप सिलेक्टेड नहीं हो, आपको हम सिलेक्ट नहीं कर सकते। कईयों की नौकरियां। ये सोशल मीडिया क्या है? ये झूठ का खजाना है, ये नकली जीवन है, एआई का जमाना है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, बहुत कुछ हो रहा है आजकल एआई की वजह से। समझ रहे? नकली जीवन, नकली बातों की वजह से जिंदगियां बर्बाद हो रही है, रिश्ते बर्बाद हो रहे हैं, घर बर्बाद हो रहे हैं। अभी एक रील, रील का जमाना, लोग फिल्में, वीडियो छोटे छोटे क्लिप बनाते डालते हैं। अखबार में मैंने उस दिन घटना पढ़ी, अभी अभी तीन दिन लगभग हो गया है, एक घटना पड़ी, पति पत्नी थे और पत्नी को रील बनाने का, मतलब वो छोटे छोटे क्लिप बनाने का बड़ा शौक था, और उसकी, उसको उसके पति ने डांटा कि ये सब मत किया कर, दूसरे लोग जान रहे, देख रहे, अच्छा नहीं लगता। तो जब वो बाहर जाता था, लोग उसे उसकी पत्नी के बारे में बहुत ही बुरा बुरा बोलते थे। उसने कई बार समझाया, उसकी पत्नी नहीं सुनी, वो बार बार रील बनाती गई। आखिरकार इस पति ने आत्महत्या कर लिया।
जी हाँ, सच्ची घटना अखबार में आई थी। आत्महत्या कर लिया, पत्नी की रील बनाने से वह परेशान था। ये नकली जीवन की वजह से परिवार टूट गया। नकलीपन अगर आपके अंदर किसी भी प्रकार का, या आधुनिक जमाने का हो या दूसरा कुछ हो, उसको आपको खत्म करना पड़ेगा। एक वचन बता के मैं समाप्त करना चाहता हूं, और जो लिखा है इफिसियों की पत्री में, इफिसियों अध्याय 4 वचन 22, 23 और 24, Ephesians chapter 4 and verse 22 to 24 लिखा है कि तुम अगले चाल चलन के पुराने मनुष्यत्व को जो भरमाने वाली अभिलाषा के अनुसार भ्रष्ट होता जाता है उतार डालो और अपने आत्मिक मन के आ, सॉरी अपने मन के आत्मिक स्वभाव में नए बनते जाओ और नए मनुष्यत्व को पहन लो जो परमेश्वर के अनुसार सत्य की धार्मिकता और पवित्रता में सिरजा गया है। लिखा है पुराना मनुष्यत्व को उतार दो और नया मनुष्यत्व को पहन लो। पुराना मन में क्या छुपा था? पुराने में 90 बातें अच्छी थी, 10 बातें बुरी थी। आजकल बहुत सारे लोग प्रवचन देते रहते, बहुत अच्छा बोलते हैं, एक बात गलत मिलेगी आपको, बस वही है नकली जीवन, वही आपको तंग करेगा। पुराना मनुष्य तो उतार दो जिसके अंदर झूठ भरा है, नकली जीवन भरा हुआ है, उतार दो और नया मनुष्यत्व को पहन लो जो परमेश्वर ने सिरजा है। अपने आप को धोखा देना बंद करे कि मुझसे कोई गलती नहीं होगी, मैं कभी गलत नहीं करूंगा। धोखा देना बंद करे, मान ले मुझसे गलती हो सकती है, लेकिन यदि मैं यीशु के वस्त्र को धारण कर लूं, यीशु के मनुष्यत्व को धारण कर लूं जो उसके द्वारा दिया गया है, तो मैं बच जाऊंगा, मैं बच सकता हूं। अगर मैं अपने आप को अनुशासित करूंगा, सतर्क रहूंगा उन पापों के प्रति, अपनी आंखें खोलूंगा, जानूंगा मैं क्या कर रहा हूं। मैंने शुरुआत के दाऊद से किया था, दाऊद की आंखें वही खुल जाती, वो सोचता क्षण भर के लिए मैं क्या कर रहा हूं, ये गलत बात मैं क्यों कर रहा हूं, उस स्त्री के पति को क्यों युद्ध में भेज के मरवा रहा हूं, और क्यों मैं उसको अपनी पत्नी बनाना चाह रहा हूं। अगर ये बात सोच भी लेता तो वह बच जाता था। अपनी आंखें खोले और सोचे आप क्या गलत कर रहे हैं, तब आपकी आंखें खुलेगी जब आप मसीह के द्वारा दिए गए मनुष्यत्व को पहन लोगे। गलतियां हम सबसे होती मेरे प्यारो, लेकिन मसीह की मदद ले ताकि आप नकली नहीं, आप असली जीवन जीना शुरू कर दे। परमेश्वर आप सबको आशीष दे। आइए अपने आप को जांचे। अगर आपको लगता है कि ऐसी कोई बात आपके अंदर में है जो आपको नकली जीवन की तरफ प्रभावित कर रही है या आपके जीवन से नकली बातें आगे बढ़ा रही है, आओ आज अभी इसी वक्त उसको मारना शुरू करें और असली जीवन में आगे बढ़े। असली जीवन बहुत कीमती है, भले ही ज्यादा उसको प्रसिद्धि नहीं मिलेगी, लेकिन बहुत कीमती है। और परमेश्वर की नजर में क्या पढ़ा हमने, इसका मूल्य बहुत बड़ा है, वही आपको चाहिए। आइए हम लोग दुआ करेंगे। सर्वशक्तिमान पिता, हम आपका धन्यवाद करते प्रभु, आप हमारे प्रिय परमेश्वर हैं।
धन्यवाद प्रभु, आपने हमें सिखाया कि हमें नकली नहीं, हमें असली जीवन जीना है। और हम लगातार अपने अंदर भीतर देखते प्रभु, हम बहुत प्रकार के नकली जीवन से ग्रसित होते हैं। धर्मियों के ऊपर भी नकली जीवन के बड़े-बड़े आक्रमण होते प्रभु जी। बहुत सारे उदाहरणों से हमने जाना पिता परमेश्वर। पिता, हमने ऐसा कितनी बार नकली जीवन जिया, हमें क्षमा कीजिए, हमें माफ कीजिए पिता परमेश्वर। हमें योग्य बनाए बनाइए प्रभु, ताकि हम असली जीवन जीने वाले बने, आपके योग्य जीवन जिए प्रभु जी। हमारे नकली जीवन के द्वारा हमने बहुतों को ठेस पहुंचाई है, बहुतों के दिल दुखाए हैं, बहुतों का दिल तोड़ा है, बहुतों को नुकसान पहुंचाया है। अपने आसपास के क्षेत्र में हमने बहुत ही बुरा माहौल खड़ा किया है प्रभु। हमें इन सब नकली बातों के लिए माफ कर प्रभु जी, और ऐसा असली बना ताकि प्रभु में आगे बढ़े तो असली जीवन को देखकर आप कहने वाले बने, धन्य है मेरे बेटे, धन्य है मेरी बेटी, तू बहुत ही विश्वास योग्य है, तू बहुत ही सच्चा है या सच्ची है। प्रभु हमें अच्छे से बेहतर सच्चा जीवन जीने के लिए प्रभु हमारी विशेष सहायता कर प्रभु जी। धन्यवाद करते कि आप ऐसा करने जा रहे हैं। आज से, अभी से, इसी घड़ी से हमारी परिस्थितियां, हमारा जीवन बदल रहा है। हम नकली से असली की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, हम विश्वास करते हैं। धन्यवाद, स्तुति करते हैं। उद्धारकर्ता प्रभु यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, आमीन। आशा करता हूं आज के संदेश के द्वारा आपने आशीष प्राप्त किया है। यदि सचमुच आपने आशीष प्राप्त किया है तो इस संदेश को दूसरों के साथ शेयर कीजिए और हमारे दूसरे भी संदेशों को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाइएगा। और हाँ, यीशु पर विश्वास करना ना छोड़े, वो आपको आशीषमय स्थानों की ओर आगे ले जाएगा। God bless you all.